To our channel fantasy fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Brisbane Heat versus Hobart Hurricanes Big Bash League match. क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम से आने वाली है, क्या रहेगी प्लेइंग 11, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा, आपको मजा आने वाला है। तो सबसे पहले अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, fantasy fortune के नाम से है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही साथ मैं कमेंट सेक्शन पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना कि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। रेगुलर वीडियोस आपके लिए आ रही हैं, सो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो पहले बात कर लेते हैं वेन्यू की। सो द गाबा ब्रिस्बेन में मैच खेला जाएगा। यहाँ पर सत्तावन जो मुकाबले हुए हैं उसमें से चेजिंग टीम ने सत्ताईस मैच जीते हैं, बैटिंग फर्स्ट करते हुए उनतीस बार विन हुआ है। और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर है ना, सत्तावन मैच होने के बावजूद भी जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर है वो 167 है। क्लियरली दर्शाता है कि बैटिंग सरफेस यहां पर देखने को मिलता है। और मुझे लगता है कल का मैच एक हाई स्कोरिंग हो सकता है और जो भी टीम पहले बैटिंग करती है वो 175 प्लस का स्कोर इस मैच में खड़ा कर सकती है। बात कर लेते हैं प्लेइंग 11 की। सो Brisbane Heat की तरफ से यहाँ पर जॉश ब्राउन ओपन करेंगे कॉलिन मुनरो के साथ, नेथन मैक्सविनी है, रेनशो है, या सैम बिलिंग्स हैं, वॉल्टर हैं, बार्लेट हैं। फिर यहाँ पर माइकल नीसर आपको खेलते हुए नजर आएंगे, जॉनसन है, स्वेप्सन और कुनमैन आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। होबार्ट की तरफ से एक चेंज हो सकता है, मैथ्यू वेडी वाला मैच खेल सकते हैं। अब देखते हैं किसकी जगह खेलते हैं। कैलेब जुएल हैं जो इनके रेगुलर ओपनर हैं, क्या उनकी जगह खेलेंगे या सैम हैन जो अच्छा करके आ रहे हैं उनकी जगह खेल सकते हैं। तो ये एक चीज है, अदरवाइज और कोई खास चेंज होता हुआ यहां से नजर नहीं आ रहा है। मैथ्यू वेड कल का मैच जो है खेल सकते हैं, बस फिर देखना है किसकी जगह वो खेलते हैं। इस मैच में होने वाला है पचास हजार रुपए का free giveaway, daily free giveaway हो रहे हैं विजन इलेवन ऐप पे, plus head to head fantasy भी आ गई है। सो अगर आपके पास विजन इलेवन ऐप नहीं है सो डाउनलोड कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, इसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, आपको साइन अप bonus भी मिल जाएगा। बात करते हैं पहले Brisbane Heat की। सो कॉलिन मुनरो ओपन करेंगे जॉश ब्राउन के साथ। कॉलिन मुनरो की बात करें सो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस वेन्यू पे जो है पांच मैच में एक सौ तैंतीस रन है, लेकिन हेड टू हेड बहुत अच्छे नंबर नहीं है, बट इनको आप इस, इस मैच में ना ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। जॉश ब्राउन की बात करें, वेन्यू पे जो है ठीक ठाक रिकॉर्ड है, पांच मैच में एक सौ तेईस रन है, लेकिन हेड टू हेड में उतने अच्छे नंबर नहीं है। लास्ट मैच अच्छा करके आ रहे हैं, ठीक है ना। सो अगर आप रिस्क लेना चाहते हो, ये खिलाड़ी रिस्की पिक है क्योंकि ये जब चलता है ये मार के खेलता है तो उसमें विकेट भी थ्रो कर जाता है कहीं, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं, हाई रिस्क खेलना चाहते हैं, तो आप इस प्लेयर को कंसीडर कर सकते हैं। नेथन मैक्सविनी है, मेरे को ये प्लेयर बढ़िया लगता है। तीन मैच में जो है एक सौ बासठ रन है, कमाल का जो है इनका रिकॉर्ड है और अच्छा कर रहे हैं, तो एक अच्छी पिक रहेगी। ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आएंगे मैथ्यू रेनशो, दस मैच में दो सौ छह रन है, ठीक ठाक रिकॉर्ड है और वेन्यू पे भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, खेले काफी हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतनी अच्छी नहीं चल रही है।
तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। सैम बिलिंग्स जो है थोड़ी नीचे बैटिंग कर रहे हैं इस सीजन, लेकिन इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है, रीसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, बट विकेट कीपिंग करते हैं, सो बैटिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई कर सकते हो क्योंकि रिकॉर्ड इनका अच्छा है यहाँ पर। आ, बात कर लेते हैं पॉल वॉल्टर। पॉल वॉल्टर कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन आ रहा है, तो एक अच्छी चॉइस रहेगी और कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग आती है यहाँ पर इस टीम की, ठीक है ना। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन काफी अच्छे रहेंगे। फिर यहाँ पर है जेवियर बार्टलेट, बढ़िया कर रहे हैं, रिसेंट फॉर्म देखें तो यहाँ पर जो है एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट, हेड टू हेड में अच्छा नंबर है, वेन्यू पे अच्छे नंबर है, तो मस्ट have pick रहने वाली है ग्रैंड लीग में। अगेन कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे। माइकल नीसर है, पिछले कुछ मैच में स्टार्टिंग के ओवर देते हैं, फिर एंड में ओवर नहीं मिलते, चाहे बॉलिंग अच्छी भी कर रहे हो। प्लेयर मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है, लेकिन क्योंकि दो ओवर ही स्टार्टिंग में मिल रहे हैं और एंड में ओवर नहीं मिल रहे हैं इनको, तो ये कंसर्न वाली बात है। बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं तो प्लेयर इंपॉर्टेंट है, बट अगर आपको लगता है अगेन दो ओवर मिलेंगे और उसमें विकेट नहीं मिलेंगे तो आप एक बार को ड्रॉप कर सकते हैं, बट मैं ड्रॉप नहीं करूंगा क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग एक प्लेयर अच्छा है। मैथ्यू कुहनेमैन है, लास्ट के दो मैच में दो दो विकेट निकाल के आ रहे हैं, लेकिन हेड टू हेड में जो है दो मैच में एक विकेट है, वेन्यू पे चौदह में ग्यारह विकेट हैं, तो रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट रिसेंट फॉर्म अच्छी चल रही है, सो ट्राई कर सकते हैं बॉलिंग फर्स्ट करते हुए। स्वेप्सन है, आठ मैच में तीन विकेट है, हेड टू हेड में इतने अच्छे नंबर नहीं है, वेन्यू पे ठीक ठाक रिकॉर्ड है, आ, इनको ट्राई कर सकते हैं। इनकी पिटाई अच्छी खासी हो जाती है लेकिन विकेट निकाल जाते हैं। पिछले रिसेंट फॉर्म देखें तो लगभग हर मैच में विकेट्स आ रहे हैं, विकेट लेस नहीं जा रहे हैं, तो ट्राई किए जा सकते हैं। स्पेंसर जॉनसन मुझे लगता है कल के मैच में विकेट्स निकाल सकते हैं, सिलेक्शन काफी कम है, कुछ इनका पंद्रह सत्रह परसेंट सिलेक्शन है, तो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ये खिलाड़ी आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड पिक साबित हो सकता है इस मैच में, तो ध्यान रखना है। डेथ बॉलिंग की बात करें, बार्टलेट है, जॉनसन है और वॉल्टर है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें इस टीम से तो मुनरो है, मैक्सविनी है, वॉल्टर है, बार्टलेट और नीसर जो है इस टीम से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात कर लेते हैं होबार्ट हरिकेन की, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए और साथ के साथ वीडियो को भी लाइक कर दीजिए कर दीजिए करिए, इससे मुझे ही मोटिवेशन मिलता है आपके लिए रेगुलर वीडियोस बनाने के लिए। आप बात करते हैं होबार्ट की, सो बेन मैकडरमोट ओपन करेंगे, कैलेब ज्वेल या फिर मैथ्यू वेड की वापसी हो सकती है। आ, बात करते हैं वेन्यू पे ठीक ठाक रिकॉर्ड है यहाँ पर बेन मैकडरमोट का, सो और हेड टू हेड में भी ठीक ठाक रिकॉर्ड है, लेकिन मुझे लगता है कल के मैच में अच्छा कर सकते हैं, तो एक आपके लिए अच्छी पिक है। इवन स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो। कब? अगर यहाँ पर मैथ्यू वेड नहीं खेल रहे हैं, क्योंकि उस केस में फिर ये विकेट कीपिंग करते हैं, लेकिन अगर मैथ्यू वेड विकेट कीपिंग कर रहे हैं तो फिर ये एज अ बैटर खेल रहे हैं, फिर थोड़े से रिस्की हो जाते हैं, ठीक है ना। आ, लेकिन स्मॉल लीग में रखना जरूर है क्योंकि इंपॉर्टेंट है। कैलेब ज्वेल अगर खेलते हैं तो एक अच्छी पिक है, वेन्यू पे रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बट ये स्टार्ट दे देते हैं और आपको ठीक ठाक पॉइंट्स दे देते हैं, तो आपके लिए एक अच्छी रिस्की पिक बन सकती है। लेकिन अगर मैथ्यू वेड खेलते हैं तो एक must have pick plus captain vice captain की चॉइस रहने वाले हैं। राइट है, आ, अच्छा कर रहे हैं, एक मैच में यहाँ पर छप्पन रन बनाए हुए हैं, रिसेंट फॉर्म इनकी अच्छी चल रही है, सो एक अच्छी पिक बन जाती है स्मॉल लीग में। सैम हैन है, लास्ट मैच में इक्यावन रन की पारी खेल कर आ रहे हैं, हेड टू हेड में अच्छा, इस वेन्यू पे जो दो मैच खेले हैं वहां पर अच्छे नंबर्स हैं इनके, तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए सैम हैन एक आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक साबित हो सकती है, सिलेक्शन इनका कम होने वाला है। कोरी एंडरसन है, अब निखिल चौधरी के आने से ना इनके थोड़े से ओवर डिडक्ट हो रहे हैं, so mostly as a batter जो है ज़्यादा खेल रहे हैं, आ, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं। टिम डेविड है, स्टार्टिंग में जो है ओवर कराया जा सकता है, इन्हें लास्ट मैच में भी करवा लिया गया था, तो कॉलिन मुनरो के सामने इनका यूज हो सकता है और बैटिंग फर्स्ट करते हुए आप इन्हें रख सकते हो क्योंकि उस केस में इनकी बैटिंग आने के भी चांसेस बन जाते हैं। निखिल चौधरी है, पिछले कुछ मैच में अच्छा कर रहा है ये खिलाड़ी, ठीक है ना, तो आपके लिए एक अच्छी पिक बन सकता है बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, क्योंकि लगभग अपने तीन से चार ओवर कर रहा है और एक आधा विकेट निकाल लेता है। रिसेंट फॉर्म इनकी एक, एक विकेट, दो विकेट, बत्तीस रन, तो ठीक ठाक चल रहे हैं इनके, रिस्क लिया जा सकता है। जॉर्डन मेरे हिसाब से मस्ट have pick है क्योंकि बिग बैश में ये ऐसा ऑलराउंडर खेलते हैं और अच्छे खासे रन्स भी कर देते हैं। यहाँ पर जो है हेड टू हेड में तीन मैच में चार विकेट हैं। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं क्योंकि डेथ में बॉलिंग ये करता है खिलाड़ी। पैट्रिक डूली है, यहाँ पर एक मैच में जीरो विकेट है इस वेन्यू पे, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, उससे पहले दो, फिर जीरो, फिर दो, फिर जीरो, तो यानी कि एक मैच में दो विकेट लेते हैं फिर जीरो विकेट लेते हैं, तो कल क्या दो विकेट लेंगे ये देखना होगा। स्टैट्स के बेसिस पे जाना चाहें तो आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हैं। Nathan Ellis must have pick रहने वाले हैं, सात मैच में आठ विकेट हैं, वेन्यू पे चार में तीन विकेट है। डेथ में क्योंकि ये बॉलिंग करते हैं तो ये एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं। फिर यहाँ पर आएंगे राइली मेरेडिथ, ठीक है ना, सो वेन्यू पे जो है चार मैच में आठ विकेट हैं, हेड टू हेड में अच्छे नंबर हैं, तो भाई एक डिफरेंशियल पिक साबित हो सकता है ये खिलाड़ी। कल के मैच में जैसे जॉनसन विकेट निकाल सकता है, यहाँ से मेरेडिथ एक अच्छी पिक आपके लिए बन सकती है, तो आप इनको बॉलिंग फर्स्ट करते हुए एक मेरे हिसाब से एक अच्छी खासी आपके लिए डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं इस मैच में। डेथ बॉलिंग की बात करें, नेथन एलिस है, क्रिस जॉर्डन है। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, बेन मैकडरमोट है, वेड है, राइट है, जॉर्डन और एलिस। बात करते हैं small league captain vice captain की, सो बेन मैकडरमोट अच्छे ऑप्शन है, जॉर्डन है, वॉल्टर है, मुनरो है। ग्रैंड लीग की बात करें, नेथन एलिस है, वेड है, मैक्सविनी है और बार्टलेट, आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। चलिए अब क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में अच्छे ऑप्शंस हैं, यहाँ पर बेन मैकडरमोट है, बिलिंग्स है, वेड हैं, तो मैंने यहाँ पर बेन मैकडरमोट को लिया। सैम बिलिंग्स का रिकॉर्ड अच्छा है तो इनको ट्राई आप कर सकते हैं बैटिंग फर्स्ट करते हुए। मैथ्यू वेड खेलते हैं, सो मस्ट have pick रहने वाली है। अब बात करते हैं बैटिंग सेक्शन में, मैंने राइट को लिया है और मुनरो को लिया है। कैलेब जेल ओपन करते हैं तो यहाँ पर इनको लिया जा सकता है। जॉश ब्राउन एक और अच्छी पिक है, टिम डेविड है, सैम हैन है, सो ऑप्शंस काफी हैं यहाँ से। आ, बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, सो यहाँ पर जो है मैंने जॉर्डन को लिया है, वॉल्टर को लिया है, यहाँ पर मैंने मैक्स स्वीनी को लिया है। आ, आप चाहे तो यहाँ पर चौधरी को ले सकते हैं, माइकल नीसर को मैंने ट्राई किया है, अगर आप चाहें तो इनकी जगह चेंजेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, सो नेथन एलिस, बार्टलेट को लिया है और मैंने मेरेडिथ को लिया है। आप चाहे तो पैट्रिक डूली को भी रख सकते हैं, कुनामैन है, जॉनसन है, सो ऑप्शंस काफी हैं। अब एक प्लेयर बचते हैं, सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर वेड लिया है। अगर वेड नहीं खेलते हैं तो उसके इसमें जो है आप एक एक्स्ट्रा बॉलर लेकर चल सकते हैं, डूली को आप अपनी टीम में रख सकते हैं। तो अभी के लिए हमारी स्मॉल लीग की टीम ये बन जाती है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। कैप्टन जो है आ, मैंने अभी के लिए वॉल्टर किया है, अगर पहले बॉलिंग आती है हीट की तो इनको कैप्टन करेंगे, अदरवाइज जो है जॉर्डन को कर सकते हैं। और वाइस कैप्टन मैंने अभी के लिए जॉर्डन को किया है। तो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो जरूर जुड़ जाना है। बात कर लेते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। टीम वन जो है हमने हीट के फेवर में बनाई है जिसमें बेन मैकडरमोट को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन जो है हमने नेथन एलिस को किया हुआ है। टीम टू की बात करें सो टीम टू में हमने जो है कॉलिन मुनरो को कैप्टन किया और वाइस कैप्टन जो है पॉल वॉल्टर को किया हुआ है। तो ये बन जाती है ग्रैंड लीग टीम नंबर टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को भी मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से best choice captain vice captain कौन होने वाली है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। All the best guys.